हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम dishtv STB को Hard Reset कैसे करते हैं वो करना सीखेंगे। Hard Reset factory reset से अलग होता है। Hard Reset में Hard Reset की ज़रूरत तब होती है जब हम dishtv का या किसी भी STB का मेनू ओपन नहीं कर पाते, तो उस टाइम Hard Reset करते हैं, जो सिर्फ STB पे की या हिडन कीज द्वारा Hard Reset होता है। तो आज हम dishtv के एच डी STB या नॉर्मल STB किसी को भी Hard Reset कैसे करते हैं इस पर बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों, अब मैं वीडियो स्टार्ट करता हूं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को एंड तक पूरा देखना। तो चलिए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले जो आपने काम करना है, dishtv का STB, देखिए मैं आपको दिखा देता हूं। ये ये dishtv का STB है, अभी चल रहा है। आपने करना क्या है, इसका जो आगे ये वाला stand by pin, stand by का बटन होता है ना, आपने इसको दबाना है। उससे पहले अडप्टर पिन निकालना है। ये स्टैंड बाई स्टैंड बाई वाला की दबा के रखना है और अडप्टर का पिन लगा देना है। इसको ऐसे ही दबा के रखना है जब तक कि STB on नहीं हो जाता, और ऐसे में ये वाला स्क्रीन ओपन होएगा। तो एक बार फिर बता देता हूं मैं आपको, ये STB का स्टैंड बाई वाला बटन दबा के रखना है और अडप्टर का पिन निकाल के दोबारा से लगा देना है। ऐसे करने से आपका dishtv का STB Hard Reset हो जाएगा। तो जो इससे पहले ऑन होने के बाद जो स्क्रीन आएगा वो ये आपके सामने है। इसमें सॉफ्टवेयर अपग्रेड वर्जन आ जाएगा ऊपर, उसके बाद फ्रीक्वेंसी आएगी। तो पोलरिटी वर्टिकल रहती है। बारह छः सौ अट्ठासी है ना, ये dishtv का होम ट्रांसपोंडर है। सिंबल रेट सताईस पाँच सौ, P I D two nine one, lock यहाँ पे अनलॉक रहेगा। तो अब स्टार्ट पे जाके अगर आपके STB में कोई सिग्नल का प्रॉब्लम नहीं है, आपका बॉक्स ख़राब नहीं है, तो यहाँ पे स्टार्ट पे आप ऐसे ओके कर देंगे। ओके करने के बाद लॉक चेक आएगा। सिग्नल क्वालिटी आपकी जैसे 89, 93 जितनी मैक्सिमम हो दिखा जाए दिखाएगी आपका जितना भी जिस सिग्नल पे एंटीना सेट है। तो ये स्टार्ट करते ही हमारा सॉफ्टवेयर का प्रोग्रेस स्टार्ट हो जाएगा। अगर आपके बॉक्स में सिग्नल इशू नहीं है, मतलब आपका एस टी बी ओके है, आपका डिश एंटीना ओके है, मतलब उसमें सिग्नल प्रॉपरली सेट है, तो आपका ये सिग्नल क्वालिटी दिखाएगा और प्रोग्रेस स्टार्ट हो जाएगा। तो ये तकरीबन चार से पाँच मिनट लेगा इसमें सॉफ्टवेयर डाउनलोड करने में ये। चलिए तब तक ये डाउनलोड हो रहा है, वेट करें इतना। अगर यहाँ पे आपके डिश एंटीना और एसटीबी में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा तो आपका ये लॉक जो लॉक के आगे लॉक्ड आ रहा है ना सिग्नल, ये स्टेटस लॉक्ड नहीं दिखाएगा, ये अनलॉक्ड ही रहेगा। तो तब आप आगे कुछ नहीं कर पाएंगे क्योंकि आपका एसटीबी या डिश एंटीना ख़राब है। तो ये पहले डिश एंटीना सेट करवा लें या कर खुद कर लें, उसके बाद एसटीबी, एसटीबी में अगर अगर सिग्नल प्रॉब्लम है तो भी यहाँ पे अनलॉक्ड ही रहेगा, तो आगे आपको करने की ज़रूरत नहीं है। उसके लिए आप कस्टमर केयर पे कॉल करेंगे और इंजीनियर आपके घर पे आएगा और इस बॉक्स को स्वैप करके जाएगा। तो ये ध्यान रखना आप। 90% हो गया है, मैं थोड़ा स्किप कर देता हूँ वीडियो को। 97, 98 और 99%, 100% हो गया। अब ये फ्लैश राइटिंग करेगा, जो इसमें मेमोरी चिप होता है उसको राइट कर रहा है। इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगता, ये जल्दी जल्दी हो जाता है। अब आपका S T B stand by mode में इसमें रेड रेड इंडिकेटर आएगा और दोबारा से रीस्टार्ट होएगा। तो आप इसका वेट करना, लोडिंग प्लीज वेट। अब आपका जो dishtv का एच डी एस टी बी है वो Hard Reset हो चुका है। तो कई बार अगर आपके बॉक्स में स्टार्टिंग में प्रॉब्लम्स आती हैं तो इससे काफ़ी प्रॉब्लम्स सॉल्व हो जाती है। तो दोस्तों आज का वीडियो आपके कुछ काम आया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, और Hard Reset आपने कैसे करना है ये आपने आज इस वीडियो में देख लिया। Thank you friends, bye bye.